Hello my dear friends, welcome to my channel प्रदीब Legal Health मैं आपका दोस्त प्रदीब गोड़ेडोकेर आज किस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ घरेलू हिंसा के मामलों में वकील के जरूरत क्यों होती है भार्दी कानून में महिला सरच्छन अधनियम 2005 की अंतरगत घरेलू हिंसा का अपराद एक संगीन अपराद मना जाता है जिसमें अपरादी के खिलाब मामला दर्ज होने पर कारावास की सजाबी हो सकती है इस अपराद में अपरादी को कारावास के दंड के साथ साथ आर्थिक दंड से भी दंडित किया जा सकता है ऐसे अपराज से किसी भी आरोपी का वच निकलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है इसमें आरोपी को निर्दोस साबित करना बहुत ही कठिन हो जाता है ऐसी विशम परिषिस से निपढने के लिए एक अजवक्ता ही अठात एक वकील ही ऐसा बेक्ती हो सकता है जो किसी भी आरोपी को बचाने के लिए उचित रूप से लाथकारी सिद्ध हो सकता है अगर वहाँ वकील अपने छेतर में निपड़ वकील है तो वहाँ आरोपी को उसके आरोप से मुक्त भी करा सकता है और घरेलू हिंसा जैसे बड़े मामलों में ऐसे कसी वकील को निपड़ करना चाहिए जो कि ऐसे मामलों में पहले से ही पारंगत हो और जो ऐसे मामलों को कुछित तरीके से सुलधा सकता हो जिससे आपको केस जीतने के चांस ज्यादा मिल सकें तो फ्रैंड्स उम्मिद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, सेर और सब्सक्राइब अब असी करें थैंक्यू फ्रैंड्स